हाई गाईस नमस्ते विल्कम बैक टू माय चैनल एना इम सुमान। जब मैं 98 किलोष की थी तब मिर पैसे थे, ना मेरा बजट था, कि मैं डाइट की महेंगी चीज़े लेकर आपाय। या फर मैं वेइट strain कर सकूँ, या फर मैं किसी से कॉनसर्ट कर सकूँ, कि मुझे क्या खाना है, कि ग। जिससे मेरा वज़न गर जाय है. बाइट मेरे पास एक चीज़ पकी थी कि मेरी विलपार कि मुझे तो वेट लॉस करना है कैसे भी करना है और एक situation ऐसी आजाती है जब आपको करना ही होता है Now, I'm sure आप मेंसे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका same level चल रहा है और same situation चल रहा है यह एक एसा डाइट है जिसको करने से easily आपका वेट आपस होगा आट से दस किलो प्लस आपको कोई महगा समाल लेने की जरूरत नहीं है प्लस आपको किसी को कंसल्ट करने की जरूरत नहीं है सिर्फ एक टीज रखना क्योई भी आपके आसपास का एसा बंदा हो जिसको आप अपना वेट डेली का भीज सको सुपह उठ करना चेक करने के बाद कि यह मेरा डेली का वेट अपडेट है आपको एक एसा बंदा चाहिए चाहिए हो आपकी मदर है, फादर है, भाईया है, भाभी है कोई best friend है, या फिर कोई teacher है या फिर कोई भी ऐसे फेक बंदा पकड़ो, जिसको आप डेली का अपना वेट चेक करके एक जिस मेसिट डाल सको और वो आप से पूछ सके कि आपने क्यों आपका वेट बढ़ा हुआ है, या आपका वेट गेर क्यों नहीं रहा है ये diet plan बहुत simple है, आपके घर के basic ingredient से बना हुआ diet chart है और plus इस diet को follow करने साब के body में कोई भी deficiencies नहीं आएंगी अच्छी खासे मैंने डाले add कर रखे हैं जो सब के घर पे मिलती है plus इसमें सबसे अच्छी बात ये है कि ये diet chart sugar patient को छोड़ कर कोई भी कर सकता है और सबसे अच्छी बात इसकी ये है कि ये एक बिल्कुल ही simple diet chart है बिल्कुल simple, कोई ताम जाम करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी order करने की ज़रूरत नहीं है कोई ऐसा ingredient नहीं है जो आपके घर के आसपास की जगों पे नहीं मिलेगा और महंगी diet बिल्कुल भी नहीं है सो हम टाइम बेस्ट नहीं करते हैं और चलते हैं किचन में और बनाते हैं morning drink ओके जी, सब सब पहले हम बात करते हैं morning drink की सो पहला morning drink का option है यहाँ पर एक किलास लिया हमने गरम पानी उसके अंदर हमने डाला है lemon एक ने चोड़ दिया हमने यहाँ पर निम्बू सो यह है हमारा फॉस्ट morning drink lemon water बट अगर आपको निम्बू से अलर्जी है आपको से ट्रिस बिल्कुल नहीं चलता तो दूसरे option पर हम बात करते हैं next option पर हम बात करते हैं morning drink को लेकर आधा चमच जीरा आधा चमच जीरा गया यहाँ पर और जीरा तो हर किसी के घर पर मिलता और सबस्यों में इस्तमाल होता ही होता है उसके अंदर हम डाल देंगे हमारा एक किलास गरम पानी और इसको हम पूरी रात सोप करके रखेंगे सुबह उठके चान कर इसको पी जाएंगे विदाउट गरम क्योंकि मौसम नहीं गरम करके पीने वाला ना सो इसको सुबह उठेंगे चानेंगे और पी जाएंगे ओके जी अब हम अगला ओप्शन लेकर चलते हैं जी मौनिंग ड्रिंग का ये लिए हमने एक गिलास गरम पानी पानी के साथ ये है मेरे पास करी पत्ता और ये है मेरे पास नीम पत्ता अब हर किसी के पास इन दोनों में से एक आप्शन तो मिलेगा मिलेगा या तो पांच करी पत्ता लेंगे या पांच नीम पत्ता लेंगे और साथ में हम गरम पानी पीएंगे Simple Next, ये है मेरे पास गरम पानी इसके अंदर मैंने डाल दिया है मेरा pinch of haldi powder फुल पिंच जितना खुब अच्छे से इसको mix करेंगे और ये रहा हमारा morning drink बिल्कुल ready ये रही हमारे morning drink के options Welcome back ची So, अब हम बात करते हैं नाष्टे की So, वे उठने के 35-40 मिनट के अंदर अंदर आपका नाष्टा हो जाना चाहिए So, नाष्टे के लिए क्या बनाना है चलते है के चिन में Okay, so अब हम बनाने जा रहे हैं नाष्टा नाष्टे के लिए यहां पे मेरे को चाहिए बेसन जो हर किसी के घर पे मिलता है और एक बेसिक चीज है जो सब के घर पे होता है Next is यहां पे टाल रहे हो में गीहू का आटा Okay, जी इसके अंदर हम डालेंगे पिंच ओपजवैन यह भी सभी के घर पे मिलता है और एक बेसिक इंग्रीडियन्ट है हर किसी के घर का और अब मैं यह आटा गुन दूँगी बेसिकली मेरी हलपर संजना गुन देगी क्योंकि मेरे नेल्स है Okay, जी जो आटा है यह बिलकुल रेडी है और अब हम बनाएंगे इससे नाष्टा के जी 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 रे हमारा फुलका अच्छाइब आखिए आखिए। up to you एक चमच की ऐसे आप दो फुलके ले सकते हो किसी भी सब्जी केसा किसी भी सब्जी के साथ टफी हां जी टफी भी खाएगा अभी ये है पेठे की सब्जी ये है घीघीया की सब्जी जिन जिन लोगों का अब ये रोटी खाने का मने नहींने सुबबे का कि मैया हमको तो रोटी नहीं खाने का अब हम क्या खाएंगे हम उपमा बनाएंगे उपमा की रेसिपी ये रही मेरे चैनल पे हम घीये का बेसन का चिला बनाएंगे ये रखी है का बेसन का चिला की रेसिपी मेरे चैनल पे इसके अलावा हम मुंग दाल का चीला का का रैप बनाएंगे इसके अलावा भी ये सारी रेसिपी इसका लिंक जो है में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी अगर आपके घर के आसपास कहीं पे ब्रेट मिलती है तो आलू प्याज का हम सैंड्विच बनाएंगे सो ये सारे ऑप्शन से हमारे ब्रेक्टिस के सो अब इसके बाद हम बात करते हैं मिट ब्रेक्टिस की सो मिट ब्रेक्टिस के लिए क्या लेना है चलते है किचिन में अब बात करते हैं मेड प्रेक्टिस की, मेड प्रेक्टिस में यह 50 रुपे का आता है मुरमुरा, 500 ग्राम का एक पाकेट आया पूरा गेरा, यह I guess 50 रुपीस का है 200 ग्राम, बहुती सस्ता, दूसरी चीज है, यहां पर भुना हुआ चना सब के पास मिलता है, सीजनल फ्रूट आप ले सकते हो, इन तीरों में से कोई भी ऑप्शन, जो भी सीजन का फ्रूट हो, जो अबी सीजन का फ्रूट मिले, सेब, बनाना, मैंगो, दस प्लम, पीचेस, जामून, पालसे, जो भी आपको सीजनल फ्रूट मिले, जो चीप आपके बजट में आ रहा हो, वो, अगर व हो हमने आट करना ही करना है, इन एनी फर्म, धाल गिया का सालेट, ये रहा रेसिपी मेरे चैनल पे, दाल पेठा का सालेट, पेठा बहुत सस्ती सबसी है, या बहुत सस्ती सबसी है, आपके घर के आसपस, किसी भी रेडी वाले से मिल जाएगी, किसी भी लोकल मंटी से मिल और बहुत ही सस्ता मिलता है, दाल सबके घर पे मिलती है, सबके घरों में होती है, एक बेसिक चीज है हमारे घर की न, उसके अलावा हम लेंगे दाल सैलेट, दाल सैलेट का रेसिपी हे रहा, ग्रीन मुंगे की दाल का सैलेट, उसका भी रेसिपी ये रहा, या फिर आपको बह बहुत जादा भूख लग गई है, बहुत जादा भूख लग गई है, सो ऐसी सिट्वेशन में हम लेंगे मुंग की दाल की खिछडी, यह रही उसकी रेसिपी, अगर आपको लगता है कि नई जी मुझे उकेश भू के और में सारी दाले खाके थक चुका हूं, तब हम लेंग प्रिंक में कैसे बनाना है, चलते है किचिन, चलिए जी, यहाँ पर हम बना रहें इवनिंग टी, अब चाय पत्ती बेसिक सबके घर पे होती है, तो यहाँ पर मैंने ले लिया है गरम पानी, इसके अंदर जी मैं डाल रही हूं मेरा, आदा चमर जितना चाय पत्ती, इसके अंदर मुल्चे चाहिए, आधा लिमिन, यह टाल दिया जी निम्बू, और अब उसको हमें जादा देर तक नहीं रखना, फानी बहुत तेज करम है, और अब यह हम चान लेंगे, और हमारी जो इवनिंग टी है, यह बिल्कुल रेडी हो चुकी है, इसके साथ भी मुर्मुरा ले सकते हैं, या फिर आप भुना हुआ चना ले सकते हैं, वेलकम बैक जी, इवनिंग ड्रिंक में आगर आपको मुर्मुरा ने लेना, भुना चना ने लेना, तब आप एक से दो खीरे आट कर सकते हैं, या एक से दो गाजर, आपके घर के आस पास मिलती होगी हमारा salad भी हो गया और हमारा diet भी हो गया अब हम बात करते हैं dinner की now dinner के अंदर में आपको बहुत ही liquid चीज़े देना चाहूंगी इस diet में और बहुत ही simple चीज़े जिसका ingredient आपके घर में हो सबसे पहले मैं बात करते है tomato soup की हर किसी के घर में tomato मिलते है और tomato soup की recipe बहुत simple है कुछ भी fancy item नहीं चाहिए यह रही recipe हम इसको बनाएगे next हम बात करते है pumpkin soup की पेठह की soup पेठह का soup बहुत simple है बनाना और सब के घर के आसप्लास पेठह मिलता है तो यह रही पेठह की soup की recipe number 3 हल्दी वाला दूद season change होगा बारिश होगी फिर धूप होगा कोई भी weakness है या फिर आपको अच्छा कोई शर्दा नहीं है कुछ भी खाने का तब हम लेंगे याप पे healthy वाला दूद next यहाँ पे बात करते हैं बेसन के शीरे की बेसन का शीरा बहुत ही simple है बनाना बहुत ही easy recipe है और खासी जुखाम बुखार में और मौसम change होने के time पे बहुत ही important चीज में इसको मानती हूँ इसकी help से आपकी जो immunity भी है जो हो strong होगी so बेसन का शीरा next अब मैं बात करते हूँ याँ पे आप इन आप मसाला पनीर आप अपना डाइट में आड कर सकते हैं अचा इसके अलावा आपको मन करता है कि नई जी मैं तो अंडों से काम चला लूँगा अंडे आपके घर के आसपास मिलते हैं तीन से चार रूबले और एग वाइट और उसके साथ अगर आप सालेट कोई भी आट करना चाहते हैं आपकी मर्जी आप कोई भी टाइब की सालेट ले सकते हैं खीरे, प्याज, टमाटर और गाजर, सौते कियो है बीन्स अगर आपके आसपास मिलते हैं तो आप यह ले सकते हैं now move करते हैं night drink में night drink कैसे बनानी है चलते है किछले में चलिए जी यहां पर अब हम बात कर रहे है night drink के ये लिए मैंने एक गिलास इसके अदर मैंने डाल दिया pinch of भुनावा जीरे का powder अब इसमें में डाल दूंगे आधा कप गरम पानी that's it और यह जो shot ready हुआ है यह है हमारा night drink और I'm sure भुनावा जीरा सब के घर पे होता है नहीं है तो बहुत easy है banana जीरा भून के उसका powder करना है That's it Welcome back जी So मुझे ऐसा परसनली लगता है कि weight loss करने के लिए na budget से जादा आपकी नियत होनी चाहिए कि हाँ मुझे तो weight loss करना है I'm sure यह डाइट आपको बहुत help करेगा इस डाइट के साथ 3-4 चीज़ें बहुत ही important है जो मैं आपको बता देती हूँ आपका stress level manage होना चाहिए आपकी sleeping pattern manage होना चाहिए गुसा बिल्कुल नहीं करने का इस डूरेशन में जब आप डाइट कर रहे हो एकसेस travel नहीं करने का अपने माइन को शांत रखने का टाइम पर सोना, टाइम पर उठना मील्स के टाइमिंग्स का बिल्कुल manage करके चलना और पानी 3-4 लीटर, sip sip करके जटके में में इस डाइट को करने से easily you can lose 8-10 kg और बहुत ही असान है आज में पोस्ट करने वाली हूँ अपने इंस्टाग्राम में पल्लवी कर रांस्फोमेशन 42 और 43 kg उनों ने डाउन किया है 8-9 महीने के लिए और ट्रस्ट मी, कोई भी वेट लॉस कर सकता है कोई भी आप लोग भी बहुत असानी से कर सकते हो और बिना किसी help के रांडम आप अपनी खुद के body का type समझो और किसी की help लिए बिना आप अपना transformation करो तब मज़ा जादा आता है so yeah that's all about this video guys so I'll see you in my next upcoming video so take care जी, bye bye